हेलो बच्चों, आज हम बात इंटीग्रल की कर रहे हैं, कर रहे थे और उसी को आगे हम प्रोसीड कर रहे हैं। हमने NCERT की EXERCISE 7.3 twelfth class की इंटीग्रल डिस्कस की थी, इसमें 12 क्वेश्चन बताए थे। कंसेप्ट क्लियर होगा आपका, वो वाला क्लियर नहीं है? हाँ क्लियर है <laughs> जी नहीं, क्लियर मतलब बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। इंटीग्रल में खास बात ये बताई गई कि भाई इंटीग्रल तभी होगा जब डायरेक्ट फार्मूला, बिल्कुल आपको डेटो फार्मूला मिलेगा तब इंटीग्रल आप कर सकते हैं, या कुछ एजम्पशन आपके पास हो जिसको टी मान करके आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो थोड़ा दिमाग लगाइएगा, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिकल कंसेप्ट्स हैं तो ट्रिग्नोमेट्री के जितने भी इंटीग्रल के फार्मूले हैं, जितने डिफरेंशिएशन हैं, वो क्लियर होने चाहिए। ठीक है, इसके पहले की वीडियोज़ में हम बता चुके हैं उन्हें, इसलिए ज़्यादा उसमें डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 13 से हम डिस्कस करने जा रहे हैं। देखिए 13 क्वेश्चन क्या कह रहा है, I is equal to integral cos 2x cos 2x minus cos 2 alpha upon cos x minus cos alpha। देखिए <clears throat> साफ साफ दिख रहा है कि ये 2x है, ये x है, मतलब टू एक्स cos 2x का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। Cos 2x का जो cos के टर्म में फॉर्मूला होता है वो हम पढ़ चुके हैं, 2 cos square x minus one, ये हम पढ़ चुके हैं। तो इसको क्या लिखेंगे हम, 2 cos square x minus one और माइनस इसको लिखेंगे 2 cos square alpha minus one, तो प्लस वन हो जाएगा क्योंकि माइनस ऑलरेडी पीछे से पीछा कर रहा है, और अपान ये ऐसे लिखा रहेगा cos x minus cos alpha dx। ये ध्यान रखिएगा x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रल कर रहे हैं, x को छोड़ करके सभी फंक्शन कांस्टेंट माने जाएंगे। ये 1 से 1 कट गया, ऊपर से 2 कॉमन दिख रहा है आपको, तो ये आएगा cos square x minus cos square alpha, a square minus b square। इसको फैक्टर कर देंगे तो एक फैक्टर आएगा cos x minus cos alpha और एक फैक्टर आएगा cos x plus cos alpha upon cos x minus cos alpha। कुछ दिख रहा होगा आपको, ये कैंसिल हो गया। अब देखिए जब cos x का इंटीग्रल करेंगे x के रिस्पेक्ट में तो आएगा sin x, और जब cos alpha का करेंगे तो क्या आएगा sin alpha। ऐसा ही आप लिखेंगे ना, गलत है। देखो cos alpha एक कांस्टेंट है, ठीक है, तो cos alpha cos alpha ही लिखा रहेगा और इसके साथ 1 आएगा, 1 का इंटीग्रल x होगा प्लस c, तो ये आपका आएगा 2 sin x plus x cos alpha plus c. यानी कॉज अल्फा का साइन अल्फा ना लिखना, 90% स्टूडेंट गलती करते हैं। जब x के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे हैं तो x को ही वेरिएबल माना जाएगा और सब कांस्टेंट माने जाएंगे, ठीक है। अब आप कहेंगे आपने t के रेस्पेक्ट में किया था, तो जब t के रेस्पेक्ट में करेंगे तो t को वेरिएबल मानेंगे, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, इसको नोट कर लीजिएगा। Question number 14, I is equal to integral cos x minus sin x cos x minus sin x upon 1 plus sin 2x। देखिए बहुत, चूंकि ट्रिग्नोमेट्री यहां पर है तो इंटीग्रेबल करने के लिए और हमारी जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से दिमाग को थोड़ा एक्सपेंड करना पड़ेगा। देखिए आपको दिक्कत करता है डिनोमिनेटर, क्योंकि डिनोमिनेटर का इंटीग्रल केवल मेरे पास एक है कि वन अपान एक्स का इंटीग्रल लॉग एक्स होता है बस, और सब न्यूमरेटर में होते हैं, ठीक है। तो अब ये दिक्कत करेगा, तो जो दिक्कत करता है उसको टी मानते हैं। टी मानने पास मेरी मजबूरी ये होती है उसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। तो ये तो बड़ा भयंकर लिखा हुआ है, इसका डिफ्रेंसिएशन तो लिखा नहीं हुआ है। थोड़ा दिमाग लगाइए, इसको लिख सकते हैं, जरा देखिए ध्यान से, ऊपर क्या लिखा हमसे फिलहाल मतलब नहीं, क्योंकि दिक्कत हमको जो कर रहा है वो डिनोमिनेटर कर रहा है। जरा नीचे देखिएगा, ये लिखा है two sine x into cos x, ठीक है, वन तो अकेला है तो वन को लिख सकते हैं sine square x plus cos square x, क्योंकि इसकी वैल्यू वन होती है, इसको हमने मूर्ख बना दिया, ये वन ही लिखा है। अब देखो अंदर क्या लिखा है, ये sine square x plus cos square x plus two sine x cos x, a square plus b square plus two a b, a plus b का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। यानी ये लिखा हुआ है साइन एक्स, ऊपर तो लिखा है आपका cos x minus sine x, नीचे लिखा हुआ है sine x plus cos x का होल स्क्वायर। अब पी भी डिनोमिनेटर दिक्कत कर रहा है, लेकिन अगर मैं ब्रैकेट के अंदर की चीज को टी मानता हूं तो इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। देखिए मान लीजिए let sine x plus cos x is equal to t, इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएशन करते हैं कॉस एक्स, कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स, और जहां पर एक्स के फंक्शन को करते हैं वहां डी एक्स लिखते हैं और टी का डी टी हो जाएगा। आप ऊपर देखिए जरा, आप यहाँ पर पूरा cos x minus sine x d x है, पूरा लिखा हुआ है, ऊपर डी टी हो जाएगा। सो क्या मिलेगा आपको, I is equal to ऊपर डी टी हो गया, नीचे टी स्क्वायर हो गया।
वन अपान टी का इंटीग्रल लॉग टी होता है, वन अपान टी स्क्वायर होगा तो लॉग टी स्क्वायर मत लिख देना, इसको ऊपर शिफ्ट करेंगे तो आएगा टी की power minus two d t, इसका integral t to power minus two plus one upon minus two plus one plus c, तो ये माइनस वन अपान टी आएगा। और टी की वैल्यू क्या मानी है आपने, sine x plus cos x, तो one upon sine x plus cos x plus c. तो इस प्रकार से इसको इंटीग्रेट करेंगे। Question number fifteen, this is fourteen question number, note कर लीजिएगा समझ के, नोट का मतलब उतारना नहीं होता है, समझ के करिएगा। <clears throat> अपने आप से क्वेश्चनिंग करनी पड़ेगी कि भाई क्या दिक्कत क्रिएट कर रहा है। दिक्कत वाले को हमने टी तो मान लिया लेकिन वो दौड़ाएगा हमको, तो उसके लिए उसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। फिफ्टींथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। फिफ्टींथ कह रहा है tan cube two x into sec two x. थोड़ा सा टेक्निकल क्वेश्चन है। अब प्रॉब्लम यह है कि दिक्कत तो दोनों क्रिएट कर रहे हैं। अगर मैं सेक एक्स को टी मानता हूं तो इसका differentiation sec x tan x होना चाहिए, ल-, लफड़ा है, ये तो खुद में टी हो गया, एक ही सेक एक्स दिया है तो सेक एक्स को टी नहीं मान सकते। अगर मैं टेन एक्स को टी मानता हूं तो टेन का सेक स्क्वायर एक्स होता है जो कि प्रेजेंट नहीं है, तो दोनों को टी नहीं मान सकता, दोनों अलग अलग इंटीग्रेट हो नहीं सकते एक साथ, एक तो एक साथ दिए हुए हैं। हाँ, टेन का एक रिश्तेदार है सेक स्क्वायर एक्स, लेकिन वो टेन का रिश्तेदार है, तो ऐसा करते हैं ना कि मैं टेन स्क्वायर टू एक्स को अलग कर देता हूं और एक टेन टू एक्स को अलग कर देता हूं और ये सेक टू एक्स अलग है, क्योंकि आपने हमें याद है कि टेन स्क्वायर एक्स का रिश्तेदार है sec square x, one plus tan square theta बराबर सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर इंटीग्रेबल भी होता है। तो मैंने टेन स्क्वायर को अलग किया और हमने इसे कहा भैया आपका रिश्तेदार है sec square two x minus one, आपने कहा ठीक है, और ये ऐसे लिखा ना दिया tan two x into sec two x d x. अब मैं अगर सेक एक्स को टी मान लूं ये वाला, तो इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है कि नहीं है, तो मुझे रिश्तेदारी भी तलाशनी पड़ेगी। तो आप इसको मान लीजिए, हमने क्या माना, लेट, एक मिनट ब्रैकेट खोलना पड़ेगा पहले, अभी नहीं करेंगे क्योंकि ये चीज इस वन भी तो आएगा ना, इसके साथ भी तो ये आएगा, तो इसमें नहीं मान लो, मान लीजिएगा let sec two x is equal to t. अब टू तो एंगल का मल्टीपल है, उस तो कहीं जा नहीं सकता। सेक टू एक्स का differentiation two sec two x into tan two x d x is equal to d t. आपके पास sec two x tan two x d x है, इतना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, इस टू को हटाएंगे और यहां पर डी टी बाई टू लिख देंगे, लिख दो उठा करके। सो I is equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टी स्क्वायर माइनस वन और ये हो गया d t by two, one by two बाहर हो गया, और टी स्क्वायर का इंटीग्रल क्या आएगा, टी क्यूब बाई थ्री, और वन का integral t plus c, t का मान रख दो उठा करके, तो वन बाई टू, टी की वैल्यू क्या है सेक टू एक्स, तो ये हो जाएगा सेक टू एक्स का whole cube by three minus sec two x plus c. इस प्रकार से इसको हम करेंगे। तो थोड़ा सा जहां पर integration नहीं होगा वहां रिश्तेदारों को करना पड़ेगा कि फूफा नहीं मार रहे तो जीजा को बुला लो, जीजा नहीं मार रहे तो फूफा को बुला लो, थोड़ा देखना पड़ेगा कि किससे मेरा काम बन जाएगा, उसी के हाथ पैर जोड़ने पड़ेंगे, ठीक है। ये नोट कर लीजिए। इसके बाद आता है सिक्सटीन्थ क्वेश्चन नंबर। देखिए सिक्सटीन्थ क्या बोल रहा है, सिक्सटीन्थ बोला है ten to power four x. अब और लफड़ा, रिश्तेदार तो खुद टेन इंटीग्रल नहीं होता, उसकी पावर फोर एक्स घुसा पड़ा हुआ है। हाँ टेन अलग से होता है, हमने एक वीडियो बनाया है उसमें टेन सेक कॉसेक कॉट का सबका बताया गया था, ठीक है। टेन का रिश्तेदार होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो ऐसा करता हूं मैं टेन स्क्वायर एक्स एक अलग कर लेता हूं, टेन स्क्वायर एक्स एक अलग कर लेता हूं। आप कहेंगे क्यों, ऐसे मेरा मन कर लिया हमने। अब क्या करेंगे, एक को लिख देंगे sec square x minus one, इसको भी लिख दें sec square x minus one, तो आएगा sec to power four x, फिर दिक्कत क्रिएट करेगा। इसको ऐसे ही लिखा रहने दो क्योंकि सेक स्क्वायर का इंटीग्रल होता है। अब इसको ब्रैकेट खोलो तो ये आएगा sec square x into tan square x अलग कर दो dx और माइनस टेन स्क्वायर एक्स अलग कर दो। अगर मैं यहां पर टेन एक्स को टी मानता हूं तो इसका differentiation sec square x dx दिया है, लेकिन इसमें कुछ नहीं कर सकते, इसमें फिर हमको सेक स्क्वायर की याद आएगी, इसको फिर चेंज करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा आपका sec square x into tan square x d x अलग हो गया, माइनस इसको लिख देंगे sec square x minus one d x. एक है ना कि लव के लिए कुछ भी करेगा तो इंटीग्रल के लिए कुछ भी करेगा, तो वही करेगा का करना पड़ेगा, मजबूरी है। अब मैं अगर यहां पर टेन एक्स को टी मान लूं, let tan x is equal to t, इसको आप या तो अलग कर दो, अलग करके इंटीग्रेट करो, या एक साथ मान दो, कोई दिक्कत नहीं। तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, sec square x d x is equal to d t. मैं इसकी बात कर रहा हूं, sec square x d x d t हो गया। So I is equal to, देखो इसकी हम बात करेंगे तो ये तो डी टी हो गया, तो ये आ गया t square d t minus, और यहां सेक स्क्वायर का इंटीग्रल डायरेक्ट टेन एक्स होता है तो माइनस टेन एक्स, यहां इंटीग्रल हो ही चुका है, माइनस अंदर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, और वन का इंटीग्रल एक्स होता है तो प्लस एक्स हो गया, प्लस सी। अब ये t cube by three minus tan x plus x plus c, t का मान रख दो, टी की वैल्यू क्या है टेन एक्स का whole cube by three minus tan x plus x plus c. ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज हैं और उसमें से सर्च करना पड़ता है कौन इंटीग्रेबल होगा, तो उतना दिमाग लगाना पड़ेगा। This is question number sixteen.
ठीक है, अब आते हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन नंबर पे। इंटीग्रल थोड़ा टफ माना जाता है, ठीक है, इसलिए इसमें टफ नहीं होता है। इंटीग्रेबल करने के लिए आपको रिसर्च करना पड़ेगा कि कौन इंटीग्रल हो जाएगा, कौन नहीं होगा। नहीं होगा तो उसका कोई रिश्तेदार है वो इंटीग्रल होगा, तो थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा। Question number seventeenth, I is equal to integral sine cube x plus cos cube x, sine cube x plus cos cube x upon sine square x into cos square x. अब देखिए, एक तो होता है कि अंधी मारना, आपने कहा भाई यहां पर a cube plus b cube है तो एक फैक्टर कर दें a plus b, a square plus b square minus a b, क्या फर्क पड़ेगा? अगर आप sine x plus cos x bracket में लिख भी दोगे तो नीचे से कुछ कैंसिल तो होना नहीं है। तो इससे बेहतर ये होगा कि पहले इसको अलग-अलग करके देखते हैं। कैसे करेंगे? साइन क्यूब एक्स के नीचे हमने कर दिया sine square x into cos square x और प्लस कॉस क्यूब एक्स के नीचे हमने कर दिया sine square x into cos square x d x. कोई दिक्कत? अब बोले है क्वेश्चन आप लगा रहे हो, दिक्कत आपको, हमसे क्या है दिक्कत? इसके स्क्वायर से एक पावर कम हो गई, इसके स्क्वायर से दो पावर कम हो गई, ये पावर केवल कम हो रही है। तो ऊपर बचेगा साइन एक्स, नीचे बचेगा कॉस स्क्वायर एक्स, यहां पर ऊपर बचेगा कॉस एक्स, नीचे बचेगा, एक मिनट गलत काट दिया हमने, यहां पर कॉस स्क्वायर एक्स कटेगा, साइन ऐसे लिखा रहेगा, कॉस ही कटेगा, नीचे बचेगा साइन स्क्वायर एक्स। अब जरा देखिए थोड़ी सी identity, sine upon cos tan होता है तो टेन एक्स हो गया, और वन अपान कॉस फिर बचेगा तो सेक एक्स होता है, plus cos upon sine cot होता है और one upon sine cosec x होता है। अब sec x into tan x का इंटीग्रल सेक एक्स होता है और ये minus cot x, minus cosec x होता है प्लस सी। ये इंटीग्रल आपको आते हैं। ये क्वेश्चन नंबर सेवनटीन थे, ठीक है, नोट करिए। इसके बाद एटीन्थ क्वेश्चन, एटीन्थ क्वेश्चन कह रहा है I is equal to integral cos two x plus two sine square x, cos two x plus two sine square x upon cos square x. थोड़ा दिमाग लगाइएगा, ये नहीं कि बस आपने टी मानना शुरू कर दिया। देखिए कॉस टू एक्स का एक फार्मूला साइन स्क्वायर के टर्म में होता है, वो इस साइन स्क्वायर को कैंसिल कर सकता है, क्योंकि कॉस टू एक्स का एक फार्मूला होता है one minus two sine square x, हमको मालूम है होता है, और वो दिख रहा है कि plus two sine square x को कैंसिल कर देगा अपान cos square x, ये कट गया तो one upon cos square x आ गया, तो ये हो जाएगा sec square x d x और इसका इंटीग्रल होता है टेन एक्स प्लस। केवल ट्रिग्नोमेट्रिकल, ट्रिग्नोमेट्री का हेर फेर थोड़ा बहुत है, इंटीग्रेबल करने के लिए कुछ उसके रिश्तेदारों को रिसर्च करनी पड़ती है कि किस रिश्तेदार को बुलाएं तो कुछ काम बन जाए। ठीक है, नोट कर लिया। ये it is eighteenth question. Next nineteenth question. Nineteenth कह रहा है कि integral of I is equal to integral one upon sine x into cos cube x. जरा थोड़ा दिमाग लगाइए, जब साइन भी हो नीचे कॉस भी हो तो हम जानते हैं कि कॉस स्क्वायर ऊपर जाएगा तो सेक हो जाएगा और नीचे अगर टेन हो तो टेन का इंटीग्रल सेक स्क्वायर होता है। अब मेरे दिमाग में कुछ बातें आई, देखो ध्यान से। अगर मैं, अब दिक्कत टेन तो नीचे है नहीं, तो नीचे कॉस एक्स से ऊपर नीचे डिवाइड कर दे नीचे, तो नीचे हो जाएगा <clears throat> ये आ जाएगा टेन एक्स और ये हो जाएगा cos to power four x d x. Tan तो आ गया। अब कॉस ऊपर जाएगा तो ऊपर हो जाएगा sec to power four x upon tan x d x. अब यहां तक बात तो पकड़ में आ गई। टेन एक्स को हम टी मानेंगे, उसका डिफरेंशिएशन सेक स्क्वायर एक्स होता है और एक सेक स्क्वायर एक्स्ट्रा है, तो एक्स्ट्रा सेक स्क्वायर को हम क्या करेंगे, ये जो sec square x d x में जरूरत है वो तो अलग कर दिया और इसको लिख दिया one plus tan square x और अपान टेन एक्स। अब मैं टेन एक्स को टी मानूंगा, उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट है। ठीक है, यहां तक दिमाग लगाना पड़ेगा। तो let tan x is equal to t, तो इसका हो जाएगा sec square x d x is equal to d t, ये पूरा डी टी हो गया। तो यहां पर I is equal to क्या आ गया, one minus one plus t square upon t into d t. इसको अलग अलग कर दो, वन अपान टी अलग हो जाएगा और टी स्क्वायर अपान टी अलग हो जाएगा d t. One upon t का लॉग टी होता है और ये आपका दिख रहा है एक टी कट जाएगा, ऊपर टी बचेगा, तो इसका टी स्क्वायर बाई टू हो जाएगा प्लस सी, टी का मान रख दो, तो लॉग टी का मान क्या है, tan x plus tan x का whole square by two plus c. चूंकि लॉग नेगेटिव नहीं होना चाहिए इसलिए यहां पर लॉग में हमेशा वैल्यू मॉड में लिखी जाती है। <clears throat> तो ये है नाइनटीन्थ क्वेश्चन नंबर। नेक्स्ट है ट्वेंटियथ क्वेश्चन। थोड़ा दिमाग ट्रिग्नोमेट्री का है इसलिए ट्रिग्नोमेट्री में दिमाग लगाइएगा थोड़ा सा, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज लगेंगी और किसके इंटीग्रल पॉसिबल है, किसका डिफरेंशिएशन पॉसिबल है, किसको टी मानने पर उसका डिफरेंशिएशन मिलेगा, ये थोड़ा सोचना पड़ेगा। ट्वेंटियथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, <clears throat> I is equal to integral cos two x upon sine x plus cos x का होल स्क्वायर। जरा थोड़ा दिमाग लगाइए, डिनोमिनेटर दिक्कत कर रहा है, इसको टी मानने पर ऊपर डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। ऊपर है कॉस टू एक्स, हम जानते हैं कॉस टू एक्स तभी आएगा जबकि नीचे साइन टू एक्स आ जाए। साफ साफ दिख रहा है, अगर मैं इसका होल स्क्वायर खोल देता हूं तो इसका होल स्क्वायर खोलने पर डिनोमिनेटर की हम बात कर रहे हैं, तो नीचे आएगा sine square x plus cos square x plus two sine x into cos x, और ये साइन टू एक्स लिखा हुआ है और ऊपर लिखा है कॉस टू एक्स। तो साफ साफ दिख रहा है कि नीचे लिखा है one plus sine two x और ऊपर लिखा है कॉस टू एक्स। अगर मैं इसको टी मान लेता हूं, हमने कहा था जब टी किसी को मानते हैं और उसके साथ कोई ऐसी चीज प्लस या माइनस में है जिसका डिफ्रेंसिएशन जीरो हो जाना है तो पूरे सिस्टम को टी मानते हैं। तो हमने क्या किया, let one plus sine two x को टी माना, तो इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो two cos two x d x is equal to d t. चूंकि मुझे cos two x d x चाहिए तो ये टू हटके अपान में चला जाएगा, तो यहाँ क्या आएगा, so I is equal to ऊपर हो गया d t by two upon t, तो वन बाई टू बाहर हो गया, वन बाई टी का इंटीग्रल क्या होता है, log t plus c, t का मान रख दो log one plus sine two x mod plus c. <clears throat> Writing थोड़ा गड़बड़ है लेकिन समझ में आ रहा होगा क्योंकि मेरे समझ में आ रहा है। तो ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। इसके बाद <clears throat> नोट कर लीजिए इसको, twenty first question number, twenty first, I is equal to integral sine square cos two x. एक तो कॉस एक्स, एक तो साइन का इंटीग्रल मतलब इनवर्स का इंटीग्रल नहीं होता, पहली बात। अच्छा, अब इनवर्स हटाएं कैसे, तो हमने ये पढ़ रखा है कि अगर साइन इनवर्स साइन एक्स आ जाए तो इसको केवल एक्स लिखा जा सकता है, यानी इसको साइन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो कॉस को साइन में कैसे कन्वर्ट करेंगे, इसको लिख सकते हैं साइन 90 माइनस एक्स, क्योंकि sine 90 minus x indirectly cos x होता है। तो हमारा साइन में कन्वर्जन भी हो गया और कॉस गुस्सा भी नहीं हुआ, ठीक है। तो ये साइन इनवर्स से साइन हट जाएगा, तो ये आएगा pi by two minus x d x. अब पाई बाई टू का integral pi by two x हो जाएगा और एक्स का एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा plus c. This is twenty one question number, note कर लीजिए।
क्वेश्चन नंबर 22 थोड़ा टेक्निकल है, समझने की कोशिश करिएगा। I is equal to integral 1 upon cos x minus a into cos x minus b, cos x minus a into cos x minus b। अब प्रॉब्लम यह है डिनोमिनेटर दिक्कत क्रिएट करता है, डिनोमिनेटर भयंकर लिखा हुआ है, इसको t मानने पर उसका इसका डिफ्रेंसिएशन ऊपर प्रेजेंट भी नहीं है और बड़ा खतरनाक दिख रहा है। <clears throat> थोड़ा दिमाग लगाइए, अगर यहां पर हमको ये वाला एंगल ऊपर ले लें, देखिए यहां पर x minus a minus x minus b लिख दें, तो देखो ध्यान से लिखा लिखा और यहां साइन लगा दें, तो अगर ध्यान से देखें तो x minus a minus x plus b, यानी ये लिखा है x minus a minus x plus b, यानी ये लिखा b माइनस ए, यानी ये ऊपर आपने साइन b माइनस ए से मल्टीप्लाई किया, तो मल्टीप्लाई किया तो बाहर भी आपको साइन b माइनस ए से डिवाइड करना पड़ेगा। अब आप कहेंगे आपने साइन ही क्यों लगाया, कॉस लगा दीजिए, अभी उसका रीजन बता रहा हूं। अब देखिए 1 अपान साइन b माइनस ए, अब इसमें ऐसा करिए इंटीग्रल, इसमें ये आपका a हो गया, ये आपका b हो गया, साइन a माइनस बी खोल दीजिए, क्या होता है sine a sine x minus a into cos x minus b minus cos x minus a into sine x minus b, खोल दिया। और ये जो कॉज है ना इसको अलग अलग कर दीजिए, इसके नीचे अलग कर दो cos x minus a into cos x minus b, इसके नीचे cos x minus a into cos x minus b। अब क्वेश्चन ये उठता है <clears throat> कि आपने कॉज क्यों नहीं लगाया। देखिए अगर मैं कॉज लिखता तो कॉज ए माइनस बी होता है cos A cos B plus sine A sine B, यहां दोनों कॉज होते, यहां दोनों साइन होते, तो दोनों कॉज से तो कॉज कर जाता, लेकिन दोनों साइन से दो टेन आ जाते जिसका इंटीग्रल हम नहीं कर सकते, फिर दिक्कत आती। ठीक है, तो यहां पर कॉज एक्स माइनस बी कट गया, यहां पर कॉज एक्स माइनस ए कट गया, तो 1 upon sine B minus A, ये लिखा है टेन एक्स माइनस ए और minus tan x minus b, और टेन एक्स का इंटीग्रल हमारे पास होता है माइनस लॉग कॉज एक्स भी होता है और लॉग सेक एक्स भी होता है, दोनों होते हैं। तो 1 upon sine B minus A, तो ये होगा minus log cos x minus A और माइनस, फिर यहां माइनस आएगा तो ये प्लस हो जाएगा log cos x minus B. हमने इसका प्रूफ दिया है, इसके, इसका एक वीडियो पड़ा हुआ है जिसमें टेन सेक कॉसेक के इंटीग्रल बताए गए हैं। Log m minus log n, log m upon n हो जाएगा। तो अगले स्टेप में क्या करेंगे, ये माइनस में है ना, तो ये स्टेप हट जाएगा और x माइनस ए इसके नीचे आ जाएगा कॉस, तो ये आंसर आपका आएगा। ठीक है, प्लस सी रहेगा। <clears throat> तो ये आपका ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन हो गया।
नोट कर लिया होगा, थोड़ा सा टेक्निकल है, समझना भी पड़ेगा। हमने कहा कि ट्रिग्नोमेट्री में थोड़ा समझना पड़ता है कि करना क्या है आपको। Twenty third question number, I is equal to integral sine square x minus cos square x, sine square x minus cos square x upon sine square x into cos square x. इसको ऐसे ऐसे मत कैंसिल कर दीजिएगा, माइनस लगाए बीच में, इसको अलग अलग कर दो। यानी साइन स्क्वायर एक्स के नीचे लिखोगे sine square x into cos square x, into है, और माइनस कॉज स्क्वायर एक्स के नीचे लिखोगे sine square x into cos square x d x. यहां से साइन स्क्वायर कट गया, यहां से कॉज स्क्वायर कट गया, तो ये आ गया सेक स्क्वायर एक्स, ऊपर जाएगा कॉज स्क्वायर एक्स, ये हो गया कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब सेक स्क्वायर का इंटीग्रल क्या होता है, टेन एक्स, और कॉसेक का माइनस कॉट एक्स तो प्लस कॉट एक्स। बस ये डायरेक्ट फॉर्मूले होते हैं, इससे ज़्यादा इसके अंदर हम नहीं जा रहे हैं, मेथड बता रहे हैं आपको। And last but not least इसमें कहा जाएगा ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन नंबर, जो दिक्कत करे <clears throat> उसको टी मानेंगे, शर्त यह है कि उसका डिफ्रेंसिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। Twenty fourth question number, I is equal to integral e to power x into one plus x upon cos square x e to power x. देखो साफ साफ दिख रहा है कि दिक्कत तो कॉस स्क्वायर कर रहा है डिनोमिनेटर में, और सबसे बड़ी दिक्कत इसका एंगल कर रहा है, क्योंकि कॉस स्क्वायर ऊपर से एक स्क्वायर में हो जाएगा तो एंगल को टी मान लीजिए। Let x e to power x is equal to t, differentiate करो, first function e to power x का e to power x plus second function x का one d x is equal to d t, यहाँ से e to power x common, x plus one d x is equal to d t, साफ साफ दिख रहा है ऊपर पूरा पूरा लिखा है ये d t. So I is equal to ऊपर हो गया डी टी, नीचे हो गया कॉस स्क्वायर टी, ये हो जाएगा आपका sec square t d t. Sec square t का इंटीग्रल टेन टी, टी का मान रख दो tan x e to power x plus c. तो इस प्रकार से this is the end of this exercise. Next video next कुछ फॉर्मूले बताएंगे, ठीक है, थैंक यू।